दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में। आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर पटना से प्रकाशित खबर है जिसमें ये कहा जा रहा है कि तीसरे चरण की शिक्षक भर्ती के लिए तैयारी शुरू, सूबे के सभी जिलों से रिक्त पदों की प्राप्त की जा रही है जानकारी। और आपको पता होगा कि 13 जनवरी को जो शिक्षक भर्ती फेज टू की परीक्षा हुई थी उसके ज्वाइनिंग लेटर यानी नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे। और यहाँ पर आयोग पहले ही अपने कैलेंडर में शिक्षक भर्ती परीक्षा की तारीख के लिए डिक्लेरेशन यानी डेट जारी कर चुका है। आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि पहले चरण में खाली जा रहे बीस हज़ार पद इसमें लगभग जुड़ेंगे। शारीरिक शिक्षकों के पद को नियमित करने पर भी विचार करेगी सरकार। देख लेते हैं जल्दी से। इसके अलावा इस बात की पुष्टि आप आयोग के द्वारा जारी की गई कैलेंडर में भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना की तरफ से जो डीएलएड की परीक्षाएं होनी थी उनकी परीक्षाओं में भी संशोधन कर लिया गया है, ताकि जिनका भी डीएलएड क्वालिफाई होता है वो कहीं ऐसा ना हो कि अपीयरिंग की वजह से छूट जाएं, तो उनका रिजल्ट भी पहले ही आ जाएगा। देखिए यहाँ पर डीएलएड की जो परीक्षा होनी थी पहले में निर्धारित थी 27 जनवरी से, अब इसको संशोधित तिथि कर लिया गया है, 24 जनवरी से 6 फरवरी तक कंप्लीट हो जाएंगी, ताकि ये लोग रिजल्ट जल्दी से दे पाएँ। और इसमें भी इस चीज़ को मेंशन किया गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा चार बारह दो हज़ार तेईस को 2024 में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर जारी किया गया था। आगे कहा जा रहा है, राज्य में अगस्त 2024 में तृतीय चरण के शिक्षक भर्ती परीक्षा आयोजित किए जाने के मद्देनज़र समिति द्वारा उक्त तिथियों में आंशिक परिवर्तन करते हुए जुलाई 2024 माह तक डीएलएड की दोनों सत्रों की परीक्षा फल का प्रकाशन किए जाने का लक्ष्य रखा है, ताकि सभी पात्र विद्यार्थी अगस्त माह में आयोजित इस परीक्षा में सम्मिलित हो सके। ये एक अच्छी पहल है, है ना। अगर यही विभाग चाहे तो चीज़ों को अटका सकता है, लेकिन यहाँ पर आयोग के द्वारा अच्छा काम किया जा रहा है। इसके अलावा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो डीएलएड की परीक्षाएं कराता है वो भी यहाँ पर पूरी तैयारी है, इस बात को यहाँ पर मेंशन किया गया है और इस चीज़ को न्यूज़पेपर में भी प्रकाशित किया गया है कि डीएलएड परीक्षा कार्यक्रम में बदलाव। इसके अलावा अगर आपने बीएड किया है तो आप एस्टेट का फॉर्म भर दीजिएगा। एस्टेट के फॉर्म भरने की जो डेट है वो बढ़ा दी गई है, ठीक है। पेपर वन पेपर टू दोनों के लिए आप भर सकते हैं। ऑनलाइन परीक्षा होगी, संभावित है कि ये परीक्षा मार्च में होगी। तो अगर आप टीजीटी पीजीटी के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं और शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप एस्टेट का फॉर्म जरूर भरिएगा, क्योंकि एस्टेट फॉर्म यानी एस्टेट आप क्वालिफाई होने के बाद ही टीजीटी पीजीटी के लिए एलिजिबल होते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी कर पा रहे होंगे। कहा जा रहा है बीपीएससी से दूसरे चरण में चयनित शिक्षकों की काउंसलिंग जिलों में चल रही है। इसके साथ ही तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति को लेकर के भी तैयारी शुरू कर दी गई। इसके तहत जिलों से रिक्त पदों की जानकारी प्राप्त की जा रही है। वहीं मध्य विद्यालय के लिए शारीरिक शिक्षकों के पदों को नियमित बनाने पर भी विचार विमर्श शुरू हो गया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश पर विभाग के पदाधिकारियों ने इस संबंध में कार्रवाई शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार मध्य विद्यालय में भी नियमित शारीरिक शिक्षकों को नियुक्त करने का प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। इसके बाद इस प्रस्ताव पर कैबिनेट से स्वीकृति ली जाएगी। कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद इन पदों पर नियमित नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। तो यहाँ पर शारीरिक शिक्षा के अंतर्गत जो शिक्षकों की भर्ती है वो भी नियमित तौर पे होगी। तो इसका भी विज्ञापन आपको नई शिक्षक भर्ती फेज थ्री में देखने को मिल सकता है। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ।